Hello friends, this is Rohit Gupta, welcome to my channel Crack Competition. आज हम बात करने वाले हैं एक new vacancy के बारे में जो कि कहाँ पर निकली हुई है, indian institute of geomagnetism में, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ही भाग है, जो कि department of science and technology के अंतर्गत आता है। तो आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी vacancy के बारे में जो कि group B and group C दोनों पोस्ट पर रहने वाली है। मैं आपको पोस्ट नेम भी बताना चाहूँगा, जिसमें आपको ldc की vacancy देखने को मिलेगी, udc, stenographer, assistant and group B की काफ़ी वेरियस ऑफिसर लेवल पोस्ट भी आपको इस vacancy में देखने को मिलेगी, जो आज हम इस वीडियो के माध्यम से डिटेल में जानने वाले हैं। तो सभी एलिजिबिलिटी के बारे में जानने के लिए वीडियो को आपको क्या करना पड़ेगा, कंप्लीट देखनी पड़ेगी, जिससे कि आपकी कोई भी डाउट वगैरह और इन्फॉर्मेशन आपकी जो भी हो सारी क्लियर हो जाए। एंड आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है अभी तक भी आपने हमारे चैनल को नहीं किया हो तो, क्योंकि जो हमारा चैनल है ऐसी vacancy भी कवर करता है जिसमें मिनिमम कॉम्पिटिशन होता है, स्पेशली स्टेनोग्राफर के लिए भी ऐसी vacancy कवर करता है जिसमें काफ़ी कम कैंडिडेट्स को पता होता है। तो उसमें आप फिल करके जरूर अपना सिलेक्शन ले किसी भी अपनी गवर्नमेंट जॉब में। तो हमारे चैनल की ये बेस्ट चीज़ है, तो सब्सक्राइब जरूर करें, हमारी ये आपसे पर्सनल रिक्वेस्ट है। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करने के बाद किसी एक खास दोस्त के साथ अपनी वीडियो को जरूर शेयर करें। हम बात करना चाहेंगे इसकी जो ऑफिशियल Notifications आप चाहते हो इसकी vacancy से रिलेटेड, तो आप इस वेबसाइट पे आगे डाउनलोड कर सकते हो, जो कि indian institute of geomagnetism की है। बात करते हैं अपनी जो भी एलिजिबिलिटी डिटेल में, तो अब मैं आपको स्टार्टिंग में ही बताना चाहता हूँ। मैं इस वीडियो में आपको क्या-क्या बताऊंगा इस पोस्ट के अंदर, इस vacancy से रिलेटेड मैं आपको बताऊंगा नंबर ऑफ vacancy, किस कैटेगरी वाइज कितनी vacancy रखी गई है, सैलरी कितनी मिलने वाली है आपको इस पोस्ट के हिसाब से, Qualifications क्या रखी गई है, एक्सपीरियंस मांगा गया है या नहीं मांगा गया है, एज लिमिट क्या रखी गई है, how to apply, किस तरीके से अप्लाई करना है, कोई फीस वगैरह पेमेंट करनी है या नहीं करनी, स्टार्ट डेट या last date. तो इन सभी चीज़ों से मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से अवगत कराना चाहता हूँ। तो आपको हर एक चीज़ आपको वीडियो के माध्यम से पता चलने वाली है, तो वीडियो को कंप्लीट देखें। Now directly चलते हैं हम अपनी ऑफिशियल Notifications के ऊपर। जैसा कि आप देख सकते हो इस तरीके से आपको Notifications की पीडीएफ देखने को मिलेगी। फर्स्ट ऑफ ऑल हम आप नंबर ऑफ vacancy की बात करेंगे, इसके बाद जितनी भी पोस्ट है सभी की एजुकेशन Qualifications पे हम बात करेंगे डिटेल में। तो आपको क्या करना है, इसकी Notifications की आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको क्या करना है, डायरेक्टली हमारे को व्हाट्सएप ग्रुप पर ज्वाइन हो जाना है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अदरवाइज आप टेलीग्राम ग्रुप पर भी ज्वाइन हो सकते हो, जहाँ पर भी आप चाहो, जहाँ पर भी आपकी इच्छा हो वहाँ पर आप ज्वाइन हो सकते हो। आपकी इसकी नोटिफिकेशन की पीडीएफ मिल जाएगी। इसके लिए आपको Online apply करना पड़ेगा, ये मैंने आपको एक चीज़ बता दी। नाउ देखते हैं किस किस पोस्ट पर कितनी vacancy है। जैसे कि प्रोफेसर की लेवल 13 की जॉब है और एक ही vacancy है जनरल कैटेगरी के लिए। रीडर की पोस्ट है लेवल 11 की सैलरी है, एक ही पोस्ट है जनरल कैटेगरी के लिए। रीडर की आपकी डिपार्टमेंट ये सब दे रखा होगा, इससे रिलेटेड आपकी ये पोस्ट रहने वाली है। लेवल 11 की सैलरी है, एक ही पोस्ट है जनरल कैटेगरी के लिए। एंड फेलो की एक पोस्ट है आपकी लेवल 10 की, एक सैल एक ही vacancy है जो कि एससी कैटेगरी के लिए। फेलो की ये सभी से रिलेटेड है, लेवल 10 की सैलरी है, एक ही पोस्ट है ईडब्ल्यूएस के लिए। ना जो मेन बात आती है अपनी ये वाली पोस्ट जो कि काफ़ी डिमांडिंग रहती है, इस इन चीज़ों की ज़्यादा डिमांडिंग रहती है यहाँ से यहाँ तक की।
जब बात करते हैं सीनियर हिंदी ट्रांसलेटर की लेवल सेवन की सैलरी एक ही पोस्ट है जनरल कैंडिडेट्स के लिए। सुपरिटेंडेंट की लेवल सिक्स की सैलरी एक ही पोस्ट है ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए। असिस्टेंट की सैलरी, असिस्टेंट की आपको लेवल सिक्स की सैलरी देखने को मिलेगी। इन एक ही पोस्ट पर आपकी एसटी कैटेगरी के लिए वैकेंसी देखने को मिलेगी। तो ऑलमोस्ट आप देख सकते हो सभी कैटेगरी के लिए सभी पोस्ट है, एक एक वैकेंसी सभी को देखने को मिलेगी। udc की हम बात करें तो लेवल फोर की सैलरी एक ही पोस्ट है एसटी कैटेगरी के लिए। अगर आप इन कैटेगरी से मैच करो तो आप इस पोस्ट के लिए जरूर अप्लाई करें। Online apply करने हर एक चीज़ मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ, स्टार्ट डेट लास्ट डेट हर एक चीज़। जैसे कि हम बात करते हैं udc की पोस्ट के लिए तो आपको लेवल फोर की सैलरी है, एक ही पोस्ट है एसटी मैंने जैसे बता दिया। स्टेनोग्राफर ग्रेड टू के लिए सबसे अच्छी बात है कि इसमें स्टेनोग्राफर की पोस्ट के लिए है तो काफ़ी डिमांडिंग आजकल जो है बहुत डिमांडिंग में रहती है स्टेनोग्राफर ग्रेड टू की पोस्ट, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। लेवल फोर की आपकी सैलरी देखने को मिलेगी, एक ही पोस्ट है, ओबीसी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। ईडब्ल्यूएस की हम बात करें तो ईडब्ल्यूएस की भी आपकी वैकेंसी देखने को मिलेगी जो कि ldc की है। ldc में आपको दो पोस्ट पर आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी, एक जनरल कैटेगरी के लिए और एक ईडब्ल्यूएस के लिए। ldc की ईडब्ल्यूएस के लेवल टू की सैलरी ऑलमोस्ट सभी को बताया होता है। ldc की लेवल टू की सैलरी जो रहने वाली होती है और एक ही पोस्ट है जनरल कैटेगरी के लिए भी एक पोस्ट रखी गई है। तो ये सभी चीज़ें मैंने आपको स्ट्रक्चर बता दिया वैकेंसी का। इसकी जो ऑनलाइन स्टार्ट हो चुके हैं अट्ठारह जुलाई से इसके ऑलरेडी स्टार्टेड है। हम लास्ट डेट की हम बात करें तो इसकी जो है आपकी एप्लीकेशन आपको बारह अगस्त तक आपके इसको समय मिलता है, तो आप इस पर अप्लाई कर सकते हो। ये वेबसाइट आपको दिख रही होगी तो इस पर आप जाके जैसा कि आप देख सकते हो ये वेबसाइट इस तरीके से आप सर्च कर सकते हो गूगल पर और आप इसके लिए Online apply कर सकते हो। ना हम बात करते हैं क्या इसकी क्वालिफिकेशन रखी गई है और उसकी फ़ीस वगैरह क्या रखी गई है। ना जैसे कि मैंने बता दिया इसकी Notifications की आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे को व्हाट्सएप पर ज्वाइन हो सकते हो या टेलीग्राम ग्रुप पर। वहाँ पर आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो डिटेल में एकदम हर एक चीज़ आप बारीकी से पढ़ सकते हो। हम एकदम शॉर्ट में बताएंगे किस किस पोस्ट के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है। प्रोफेसर की जैसे कि मैंने बताया था जनरल की पोस्ट की वैकेंसी लेवल थर्टीन आपको मास्टर डिग्री वगैरह मांगी गई है, साथ ही साथ पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। डिज़ायरेबल में ये सभी चीज़ें आपके पास है तो अच्छी बात है, लेकिन नहीं भी है तो कोई नहीं, क्योंकि डिज़ायरेबल में कंपलसरी नहीं होती ये चीज़ें। मैक्सिमम एज पैंतालीस साल आपको देखने को मिलेगी। हम बात करते हैं अपनी रीडर की पोस्ट के लिए आपकी लेवल इलेवन की सैलरी एक पोस्ट है जनरल कैंडिडेट्स के लिए। फर्स्ट मास्टर डिग्री आपके पास होनी चाहिए मेट्रोलॉजिकल या फिर एटमॉस्फेरिक या फिर एनवायरमेंटल साइंस में, इससे रिलेटेड आपके पास डिग्री है तो अप्लाई कर सकते हो। डिजायरेबल में इससे रिलेटेड आपके पास नॉलेज वगैरह है तो अप्लाई कर सकते हो। मैक्सिमम एज लिमिट की हम बात करें तो चालीस साल आपकी मैक्सिमम एज लिमिट आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट है हमारी रीडर की पोस्ट, जिसमें आपको geophysics, geology and applied geology में आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी। रीडर की एक पोस्ट है जनरल कैटेगरी के लिए, इलेवन, इलेवन की सैलरी है। एसेंशियल Qualifications की हम बात करें तो आपके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए, तो इस सभी से रिलेटेड तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। डिजायरेबल में ये सभी चीज़ की आपके पास नॉलेज होनी चाहिए, एक्सपीरियंस वगैरह हो तो अप्लाई कर सकते हो। मैक्सिमम एज लिमिट की हम बात करें तो चालीस साल आपको एज लिमिट देखने को मिलेगी। जैसे कि मैंने बता दिया, अगर आपको इसकी डिटेल पढ़नी है तो आपको मैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन प्रोवाइड कर दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन हो जाए या फिर व्हाट्सएप ग्रुप पर जहाँ पर आप इच्छा, जहाँ पर आपकी इच्छा हो। हम बात करते हैं फेलो की जो पोस्ट है geophysics, computer science and data science की पोस्ट है, एक ही पोस्ट है, schedule for reserve for schedule caste के लिए, ऐसी कैटेगरी के लिए रिजर्व की गई। लेवल टेन की सैलरी देखने को मिलेगी आपके पास, इसमें मास्टर डिग्री मांगी गई है, तो ये computer science data science related आपने कर रही हो और Qualifications आपकी मैच कर रही हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम कॉम्पिटिशन में आपको जल्द सिलेक्शन देखने को मिल जाएगा इसके लिए, और मैक्सिमम एज लिमिट आपको चालीस साल आपको देखने को मिलेगी।
ना हम बात करते हैं अपनी फेलो की पोस्ट, आपको इसमें लेवल टेन की सैलरी देखने को मिलेगी। एक ही पोस्ट है जो कि ई डब्ल्यू एस के लिए रिजर्व्ड है। इसमें आपको फर्स्ट क्लास मास्टर डिग्री मांगी गई है meteorology and atmospheric environmental science में। इसमें आपके पास Qualifications मैच कर रही है तो अप्लाई करें। मैक्सिमम एज लिमिट है पैंतीस साल। नेक्स्ट हम बात करते हैं अपनी जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर की, तो काफ़ी डिमांडिंग पोस्ट रहती है जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर की, तो ये भी इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। एक ही पोस्ट है, जनरल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। लेवल सेवन की सैलरी देखने को मिलेगी। हम बात करते हैं इसकी जो Qualifications की एलिजिबिलिटी रखी गई है, तो आपके जो भी ऑफिसर्स होने चाहिए सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट में किसी में भी वर्क कर रहे हो, और मास्टर डिग्री आपके पास होनी चाहिए हिंदी या इंग्लिश किसी भी एक सब्जेक्ट में, तो ये सभी चीज़ आपके पास है तो अप्लाई कर सकते हो। और आपके पास डिग्री होनी चाहिए और ये सभी चीज़ें आप में और वगैरह आपको इसकी डिटेल नोटिफिकेशन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप पढ़ लेना। आपको जो भी अगर आपकी जिस भी क्वालिफिकेशन से आपकी मैच हो रही है तो अप्लाई जरूर करें। मैक्सिमम एज लिमिट की हम बात करें तो तीस साल आपकी एज लिमिट देखने को मिलेगी। हम बात करते हैं सुपरिटेंडेंट की पोस्ट के लिए, आपकी जो लेवल सिक्स की सैलरी रखी है, ओबीसी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। Qualifications आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, आर्ट्स कॉमर्स साइंस जिसमें भी है, साथ ही साथ पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास, तो ये सभी अप्लाई कर सकते हो। डिजायरेबल में ये सभी चीज़ मैच कर रही है तो अप्लाई करें, और डिजायरेबल में कंपलसरी नहीं होता। और मैक्सिमम एज लिमिट की हम बात करें तो अड़तीस साल है, ये सभी चीज़ आप देख सकते हो। असिस्टेंट की पोस्ट के लिए हम बात करें तो आपकी लेवल सिक्स की salary, bachelor degree arts science commerce जिसमें भी आप हो, तीन साल का एक्सपीरियंस, तो ये सभी अप्लाई कर सकते हो। मैक्सिमम एज लिमिट पैंतीस साल आपको देखने को मिलेगी। तो हम बात करते हैं यहाँ से इंपॉर्टेंट चालू होती है vacancy udc की काफ़ी डिमांडिंग पोस्ट रहती है। अपर डिवीजन क्लर्क की एक ही पोस्ट है एसटी कैटेगरी के लिए। लेवल फोर की आपकी सैलरी देखने को मिलेगी। आप ग्रेजुएट हो किसी भी फील्ड से, आर्ट्स से, साइंस से या कॉमर्स से, जिस भी हो आपके पास कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। डिजायरेबल में क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस आपके पास मांगा है तो अच्छी बात है, नहीं है तो कोई नहीं, क्योंकि बैचलर डिग्री बस ग्रेजुएट्स मांगी गई है, ग्रेजुएशन इसके लिए मांगी गई है। मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो बत्तीस साल आपकी एज लिमिट देखने को मिलेगी। हम बात करते हैं अपनी स्टेनोग्राफर ग्रेड टू की पोस्ट, इसमें एक ही पोस्ट है जो कि ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेवल फोर की आपकी सैलरी रहने वाली है। ट्वेल्थ पास आपकी मैक्सिमम ये जो क्वालिफिकेशन मांगी है और आपकी स्किल टेस्ट वगैरह जो आपके पास नॉलेज होनी चाहिए शॉर्ट हैंड की, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। आपके पास कंप्यूटर चलाना वगैरह आपको ये तो बेसिक है तो आना ही चाहिए। और ऑलमोस्ट मैक्सिमम एज लिमिट की हम बात करें तो तीस साल, तो आप स्टेनोग्राफर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो हम बात करते हैं अपनी ldc की पोस्ट के लिए, जो कि एक पोस्ट है जो कि ई डब्ल्यू एस के लिए और एक पोस्ट है जो कि जनरल कैंडिडेट्स के लिए। तो जो Qualifications है ऑलमोस्ट सभी के लिए सेम रखी गई है। तो हम बात करेंगे अपनी ldc की पोस्ट के लिए जो कि लेवल टू की सैलरी है। इसमें आपको जो है मैट्रिकुलेशन सिर्फ दसवीं पास में मांगा है और साथ ही साथ आपके पास नॉलेज होनी चाहिए टाइपिंग स्पीड की चालीस वर्ड पर मिनट की, हिंदी या इंग्लिश किसी भी एक लैंग्वेज में, तो आपके पास कंडक्ट कराया जाएगा जो भी टाइपिंग टेस्ट है कंप्यूटर पर, तो आप उसको क्वालिफाई करने चाहिए। आपकी ये एलिजिबिलिटी मांगी है और डिजायरेबल में मांगा गया दो साल का एक्सपीरियंस हो आपके पास, कहीं भी काम वगैरह कराओ किसी ऑफिस वगैरह में। मैक्सिमम एज लिमिट की हम बात करें तो सत्ताईस साल आपको एज लिमिट देखने को मिलेगी। एज it is ये ldc की जो मैंने आपको एलिजिबिलिटी बताई ये almost same as it is general के लिए भी है और ई डब्ल्यू एस के लिए भी है, तो सेम एज it is इसके लिए अप्लाई कर सकते हो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं। ना हम बात करते हैं इसकी फ़ीस क्या रखी गई है।
जैसे कि हम बात करते हैं इसकी फ़ीस पेमेंट की, तो आप देख सकते हो इलेवन नंबर ये सेक्शन में आपको देखने को मिलेगा। आपकी इसके लिए पाँच सौ रुपये की फ़ीस रखी गई है। जितने भी जनरल, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स हैं उनको पाँच सौ रुपये की फ़ीस पेमेंट करनी पड़ेगी। और ऑलमोस्ट जितने भी S C, S T, female candidates हैं या फिर पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स हैं तो उनको कोई भी फ़ीस चार्ज नहीं करनी पड़ेगी। तो फ्री ऑफ कॉस्ट अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हो, कोई भी फ़ीस नहीं लगने वाली। जिस भी कैटेगरी का यहाँ पे नाम लिखा है और जिनका नहीं लिखा उनको फ़ीस पेमेंट करनी पड़ेगी पाँच सौ रुपये की। आशा करता हूँ मैंने सभी के डाउट वगैरह इस माध्यम से मैंने क्लियर कर दिया। और हमारे चैनल आपको ऐसी ऐसी वैकेंसीज समय समय पर लाता रहता है, ऐसी वैकेंसी भी कवर करता है जिसमें ऑफलाइन अप्लाई करना होता है। स्टेनोग्राफर की भी काफ़ी अच्छी अच्छी वैकेंसी हमारा चैनल कवर करता है, तो सब्सक्राइब जरूर करें, आपको बहुत बेनिफिट होगा। और बात करते हैं, अगर आप देख सकते हो अभी इसके लिए last date आपको अठारह जुलाई से स्टार्ट हो चुके हैं, बारह अगस्त last date है, तो कम समय है, तो आप जल्द से जल्द आवेदन दे सकते हो जो भी इंटरेस्टेड अप्लाई करना चाहते हैं इस पोस्ट रिलेटेड। हम बात करते हैं ये आपके एड्रेस कहाँ पर है इस वैकेंसी का, ये वैकेंसी निकली कहाँ पे है। जैसे कि आप देख सकते हो Indian Institute of Geomagnetism and Autonomous Scientific Research Organisation, जो government of Ministry of Science and Technology Government of India का ये डिपार्टमेंट है। ये आपकी नवी मुंबई में आपकी वैकेंसी है। एडवर्टीजमेंट नंबर आप चेक कर सकते हो, जेन्युइन वैकेंसी है और आउट हो चुके हैं ऑलरेडी। इसके लिए अपने एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं और Online apply करना है, जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया। तो हर एक चीज़ आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। कोई भी परेशानी, समस्या है, कन्फ्यूज़न हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो, जैसे कि इसकी नोटिफिकेशन की पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा व्हाट्सएप ग्रुप या फिर टेलीग्राम ग्रुप पर, वहाँ पर आपको ईजिली मिल जाएगी। और आपको कोई भी क्वेरी हो इस पोस्ट से रिलेटेड, कुछ समझ नहीं आया हो तो कमेंट में पूछ सकते हो, हम आपका जरूर रिप्लाई देंगे। एंड लाइक जरूर करें हमारी वीडियो को और शेयर जरूर करें अपने किसी एक खास फ्रेंड के साथ। And thanks for watching this video. और अभी तक भी अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें।